Hey friends, welcome back to Desi-Flavour. मैं हूं आपकी होस्ट मुनमुन और आज मैं लेके आई हूं bhindi की बहुत ही easy recipe. ये है मसाला bhindi fry और इस रेसिपी को हम बनाएंगे bina pyaz lehsun के। बहुत ही कम टाइम में फटाफट बनकर तैयार हो जाती है मसाला bhindi की रेसिपी। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं मसाला bhindi की रेसिपी, जिसके लिए यहाँ पे मैंने bhindi को वॉश करके और कट कर लिया छोटे छोटे पीसेस में। आप bhindi को अपने अकॉर्डिंगली कट कीजिएगा। ऑयल गरम किया, यहाँ पे मैंने सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। ऑयल को अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम इसमें bhindi को डालेंगे। bhindi को हमें हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करना है। पाँच से सात मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पर bhindi को फ्राई करेंगे और इसको बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे ताकि नीचे से ये जल ना जाए। bhindi को अच्छे से फ्राई करने के प्रोसेस को पाँच से सात मिनट लग जाएगा, तो हमें इस तरह से चलाते रहना है थोड़ी-थोड़ी देर में और पलट-पलट कर सभी bhindi को अच्छे से फ्राई कर लेना है चारों तरफ से। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं bhindi थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। इसको और भी अभी कुक करना है जब तक कि ये थोड़ा ब्राउन सा कलर ना आ जाए, फ्राई अच्छे से ना हो जाए। तो अभी हम थोड़ी देर के लिए और इसको कुक करेंगे। सावन का महीना चल रहा है और इस टाइम बहुत सारे लोग प्याज लहसुन को अवॉइड करते हैं, तो ये रेसिपी आप bina pyaz lehsun के बहुत ही टेस्टी बनाकर रेडी कर सकते हैं और ये एकदम फटाफट कम टाइम में बनकर तैयार होता है। तो आपको अगर कभी जल्दी में कुछ टेस्टी बनाना हो तो आप इस रेसिपी को बनाकर ट्राई कर सकते हैं। bhindi को मैंने हाई फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई कर लिए है। ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं। तो इसको अब मैं निकाल कर साइड पर रख लेती हूँ और ये देखिए bhindi अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। सेम पैन पर मैं थोड़ा सा और ऑयल डालूंगी। मैं यहाँ पे फिर से सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, एकदम कम डाला है, दो से तीन चम्मच डाले हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसके बाद सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे साबुत जीरा। तो मैं यहाँ पे थोड़े से साबुत जीरा ऐड कर रही हूँ। साथ में मैं यहाँ पे ग्रेटेड, अ, जिंजर ऐड करूँगी। आप ग्रेटेड जिंजर, जिंजर पेस्ट या फिर जिंजर पाउडर जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप ऐड कर सकते हैं। इसको मैं एक मिनट के लिए चला लूँगी। साथ में हम यहाँ पे ऐड करेंगे, अ, सूखे मसाले। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। साथ में हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली रखिएगा। तो यहाँ पे धनिया, मिर्च और हल्दी डाला है। बस अब हम इस मसाले को एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे और मसाले को हमें जलाना नहीं है, इसलिए ध्यान रखिएगा। हमें इसको थोड़ी देर चला लेना है और इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। तो आप चाहे तो यहाँ पे टमाटो पेस्ट या फिर टमाटो को कट करके डाल सकते हैं या फिर टमाटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। मैं टमाटो प्यूरी का यूज़ कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा टमाटो प्यूरी ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि टमाटो प्यूरी थोड़ा सा खट्टा वाला टेस्ट देता है। तो मैंने यहाँ पे टमाटो प्यूरी को मसालों के साथ मिक्स करते हुए अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। इसमें से जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए और मसाले के ऊपर हमें ऑयल ना दिखे, तब तक हमें मसाले को अच्छे से फ्राई करना है। और ये देखिए मसाले में से हमें ऑयल दिख रहा है, सेपरेट हो चुका है ऑयल। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा सब्जी मसाला। ये आप ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको यूज़ कीजिए, मतलब ऐड कीजिए या फिर अवॉइड भी कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा। तो अब ये मसाला तैयार हो चुका है। इसमें मैं ऐड करूँगी फ्राई किए हुए bhindi और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम मसालों में। मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे bhindi में ताकि मसाला सारा अच्छे से कोट हो जाए और मसाले का पूरा फ्लेवर जो है वो bhindi में ऐड हो जाए। तो अच्छे से मिक्स करके अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट और नमक को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली रखिएगा। इस स्टेज पर नमक ऐड करने से bhindi में जो थोड़ा सा वो स्टिकीनेस होता है वो नहीं होता है। और ऐड करेंगे साथ में थोड़ा सा आमचूर पाउडर। ये आपको अगर आमचूर पसंद है, थोड़ा सा खट्टापन पसंद है bhindi में तो ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसको स्किप कर सकते हैं। इस स्टेज पर आप चाहे तो गरम मसाला का यूज़ कर सकते हैं, बट मैं गरम मसाला को अवॉइड कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है और मसाला बहुत ज़्यादा गर्मी में खाना अच्छा नहीं होता है, इसलिए गरम मसाला को मैं अवॉइड कर रही हूँ। एकदम कम मसाले में, कम ऑयल में bhindi की ये मसालेदार सब्ज़ी बनाकर तैयार कर रहे हैं। और बस इसको अच्छे से मिक्स करके कुछ देर और कुक कर लेना है। तीन से चार मिनट के लिए bhindi को मसालों में अच्छे से मिक्स करते हुए हमें फ्राई कर लेना है। और अब bhindi की रेसिपी तैयार हो चुकी है। गैस का फ्लेम कर दिया है ऑफ और ये आप देख सकते हैं कितनी मसालेदार bhindi की रेसिपी तैयार हुई है। तो चलिए हम इसको सर्व कर देते हैं और इस रेसिपी को आप गरम-गरम एकदम सर्व कर सकते हैं। मसाला bhindi को आप इंजॉय कर सकते हैं रोटी, पराठा, राइस, पूरी, जिसके साथ भी आपको कंफर्टेबल हो उसके साथ आप इंजॉय कीजिए। मसाला bhindi का लुक और कलर देखिए, ये बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है और बहुत कम सामान में एकदम फटाफट बनाकर आप रेडी कर सकते हैं। जब कभी आप जल्दी में हो या फिर टिफ़िन के लिए या फिर ट्रैवलिंग के लिए, क्योंकि ये एकदम सूखी bhindi की सब्ज़ी है तो आप इसको फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप आपको ये मसाला bhindi की रेसिपी पसंद आई होगी और एक बार ज़रूर घर पे ट्राई करना। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आगे के आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.